तो ये देखो प्यारे बच्चों, इस वाले सवाल को अगर तुम देखोगे यहाँ पे तो ये क्या कहा जा रहा है कि यहाँ पे फिर वही ऐसा सवाल आया था और कई बार नीट में पूछा गया है। In the figure introduce EMF और टाइम का ग्राफ है, तो वोल्टेज और टाइम का प्लॉट बनाना है, समझ में आ रहा। तो इंट्रोड्यूस EMF में वोल्टेज अगर कोई इंडक्टर है, introduce EMF equal to minus, यहाँ से तुम माइनस L किसी भी इंडक्टर के क्रॉस dL over dt यहाँ से तुम ला सकते हो। तो variation induce EMF with time, ठीक है। तो अगर तुम देखोगे इंड्यूस EMF यहाँ से, तो निगेटिव साइन यहाँ इंपॉर्टेंट है, और di over dt क्या है, di over dt जो है वो I और करंट और टाइम के बीच जो प्लॉट है, जो ग्राफ है, उसका स्लोप है थीटा है, ठीक ना, थीटा। तो di over dt की जो वैल्यू है that is tan theta के बराबर, that is इसको हम लोग बोलते हैं बच्चों स्लोप, ठीक है। तो यहाँ से ग्राफ के कई पार्ट हैं, तो ग्राफ के अगर कई पार्ट हैं तो सबसे पहले मैं यहाँ से O से A पर जाता हूँ, इसको मैं डी पे, सबसे पहले मैं यहाँ से यहाँ O से A पर गया, तो O से A पर देखो क्या है, स्लोप क्या है, कांस्टेंट है। तो O से A पर तुम देखोगे तो यहाँ से induce EMF equal to minus L और di over dt, di over dt जो है O से A तक जो tan theta है, tan theta di over dt, इसकी जो वैल्यू है वो पॉजिटिव है और साथ साथ कांस्टेंट है। तो O से A तक ये वैल्यू यहाँ रखोगे ऊपर में तो इंड्यूस EMF है निगेटिव आ जाएगा और उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, कांस्टेंट आ जाएगी। तो निगेटिव और कांस्टेंट आ गया O से A तक, ठीक है ना। अब आ जाओ तुम यहाँ से O से ये वाली जो सीधी वाली लाइन है, तो जो सीधी वाली लाइन है यहाँ O से यहाँ से B और यहाँ से C बोल देता हूँ, तो फिर ये इसको पॉइंट D बोल देता हूँ। तो A से B, तो यहाँ से देखो A to B, A से B तक जो स्लोप है थीटा की वैल्यू 0 है, तो tan theta जो है वो 0 है, तो di over dt की जो वैल्यू है वो 0 है, स्लोप 0 है सीधी लाइन का, तो इंड्यूस EMF क्या है, 0 है, A से B तक 0 बनेगा, ठीक है। अब B से C तक देखो, B to C, तो B to C अगर तुम देखोगे यहाँ पे तो देखो क्या है, B to C, B to C जो है यहाँ से यहाँ B to C, ये वाली लाइन B to C, तो B to C अपना जो ग्राफ है प्यारे बच्चों, यहाँ पे स्लोप निगेटिव है, थीटा ग्रेटर देन 90 कभी भी एंगल होता है, this angle is theta is greater than 90, तो वो एंगल tan की सारी वैल्यू निगेटिव होती है। तो यहाँ जो स्लोप tan theta है वो निगेटिव है, तो di over dt जो है, di over dt वो निगेटिव है, और जब इसको यहाँ पे मास्टर इक्वेशन इसमें रखोगे इसमें मास्टर इक्वेशन फर्स्ट में रखोगे तो एक निगेटिव तो पहले से इसके सामने था, E is equal to minus L और d I over d t, d I over d t ये निगेटिव है और एक निगेटिव इसके सामने लगा था, तो कुल मिला के पॉजिटिव और सीधी लाइन है तो कांस्टेंट है, तो पॉजिटिव और कांस्टेंट यहाँ से मुझे मिल जाएगा, कहाँ से, बी से सी। और अगेन सी टू डी अगर देखोगे तो C to D again theta zero है, स्लोप ज़ीरो है, तो टेन थीटा यहाँ से ज़ीरो है, टेन थीटा ज़ीरो है तो EMF zero है। तो यहाँ से ये सारी वैल्यू मुझे मिल गई पॉजिटिव और कांस्टेंट। तो अब इन सबको लेके अगर मैं प्लॉट ग्राफ बनाता हूँ, तो अगर मैं ग्राफ बनाऊँ यहाँ से तो टाइम इधर बनाता हूँ और इधर EMF और इधर माइनस EMF, और यहाँ से डिनोट कर देता हूँ मैं पॉइंट O से A तक। देखो O से यहाँ से बी केयरफुल, O से हाँ O से A तक निगेटिव और कांस्टेंट वैल्यू, तो O से A तक, O से A तक निगेटिव और कांस्टेंट वैल्यू आया, O से आ गए हम A point तक, ठीक है, O से A पर निगेटिव और कांस्टेंट। फिर उसके बाद यहाँ से A से B तक ज़ीरो रहा, तो ज़ीरो रहा तो ये रेड लाइन सीधी चलेगी A से B तक ज़ीरो, ठीक ना। फिर यहाँ B से C तक पॉजिटिव और कांस्टेंट रहा, तो B से C तक पॉजिटिव और कांस्टेंट, तो ये C आ गया। फिर C से D तक फिर ज़ीरो चला, तो ये कुछ ऐसा, तो ये आ गया D। तो ऐसा कुछ अपना प्लॉट आएगा, ऐसा कुछ इसमें ग्राफ आएगा। इसको मैं थोड़ा ठीक से बना देता हूँ। यहाँ से कांस्टेंट, फिर यहाँ से कांस्टेंट ज़ीरो, फिर यहाँ से ऐसे एंड ऐसे और ऐसे फाइनली। तो अगर तुम देखोगे मैच करोगे इसमें से, तो कौन सा ऑप्शन मैच कर जाता है, बेस्ट ऑप्शन इसमें से जो मैच कर जाता है that is अपना ए ऑप्शन सही है।